अ, नमस्ते डॉक्टर मीनाक्षी मैम, कैसे हैं आप?
नमस्कार। बढ़िया,
अ, सबसे पहले तो बहुत बहुत बधाई पद्मश्री मिलने पर और ये पुस्तक लिखने पर, अ, Vasudeva Krishna and Mathura, बहुत टाइमली पुस्तक आपने लिखी है।
धन्यवाद।
अभी अ, जहाँ पे हम बैठे हैं सात तारीख है, सात दिसंबर, और अभी छः दिसंबर को एक बार फिर से प्रयास था कुछ संस्थानों का, हिंदू संस्थानों का कि अ, संस्थाओं का कि अ, Mathura में जाएं और वहाँ पे जो मंदिर है, अ, जो मस्जिद है, वो पूरा जो अ, भूमि है उसको पूरा हिंदुओं के कंट्रोल में लें। तो ये पुस्तक मुझे लगा कि ये सिर्फ वासुदेव कृष्ण और Mathura की कहानी नहीं है। अ, ये तो है ही कि जो साक्ष्य हैं, साहित्यिक साक्ष्य हुए, चाहे पूरा लेख के साक्ष्य हैं, अ, और जो सेक्रेडनेस है वो तो अ, सब उसमें तो कोई डाउट है ही नहीं, उसकी तो कहानी है ही, लेकिन कहीं ना कहीं ये सनातन धर्म की भी कहानी है एक तरीके से।
बिल्कुल बिल्कुल
अ, खास करके मैं जैसे बात करूं, आपने शुरुआत ही वहीं से की है कि किस तरीके से मूर्ति पूजा अ, सनातन धर्म में आती है, तो इसके ऊपर इसी से शुरू करते हैं, तो इसके ऊपर बताइए।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ, ले, लेकिन मैं आपके प्रश्न से पहले कहना चाहूँगी कि जब मैंने ये पुस्तक लिखी तो मेरी कहानी 1951 में ख़त्म हो गई थी।
जी जी। हम्म। हम्म।
1951 में जब ये ट्रस्ट बनाया जुगल किशोर बिरला ने, तो क्योंकि मेरे पास जो सबूत थे वो फर्स्ट सेंचुरी कॉमन ईरा से 1951 तक मेरे पास सारे दस्तावेज थे और उनके उनको अध्ययन करके फिर मैंने अपनी पुस्तक लिखी।
जी। हम्म। ठीक।
उसके बाद कोरोना हो गया और हाँ, तो उसके बाद मैं हॉस्पिटल भी रही और जब मैं हॉस्पिटल से आई तो मैंने अखबारों में देखा कि एक वकील हैं विष्णु जैन, और उन्होंने Mathura कोर्ट में केस फाइल किया है।
अच्छा, आपको पिछले साल? ओहो। हम्म। हम्म। ठीक।
मैं हैरान थी, मेरे को लगा कि ये किसका वरदान है, शायद कृष्ण जी का वरदान है कि मेरी बुक इतनी टॉपिकल हो जाएगी।
हाँ।
तो मैंने दस पेज जो लास्ट चैप्टर है वो बाद में लिखा because it made the book very topical.
हम्म। हम्म।
तो ये बुक मेरे को बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि कोई केस फाइल करेगा और मेरी बुक को इतनी टॉपिकलिटी मिलेगी।
तो ये आपने वैसे अ, जब अयोध्या की जजमेंट आई थी उसके बाद लिखना शुरू कर दिया था या उससे पहले ही काम शुरू हो गया था?
ये किताब नहीं, इसका अयोध्या से जजमेंट से कोई ताल्लुक नहीं है।
हाँ। अच्छा।
ये तो अलग मैं इंडिपेंडेंट स्टडी कर रही थी, तो दो तीन साल से मैं कर रही थी और मेरे हिसाब से मेरी पुस्तक ख़त्म हो गई थी।
ठीक ठीक। हम्म।
तो अगर कोरोना नहीं होता तो ये छप जाती विदाउट दिस लेटेस्ट डेवलपमेंट।
हाँ। ठीक।
तो ये तो अलग बात है।
जी।
अच्छा, आपने कहा कि ये केवल वासुदेव कृष्ण के ऊपर किताब नहीं है, पुस्तक नहीं है, ये आपने बिल्कुल ठीक कहा है। मैंने अपना जो प्रथम चैप्टर है उसमें शुरू किया है कि वैदिक धर्म क्या था और वैदिक धर्म में यज्ञ के ऊपर बहुत महत्व दिया जाता था।
जी।
लेकिन थोड़े समय के बाद हम देखते हैं कि जो नॉर्मल प्रैक्टिसेस थी वैदिक you know society के अतिरिक्त उसके बाहर, वो धीरे धीरे मूर्ति पूजा वहाँ पे प्रचलित था।
जी।
तो हम देखते हैं कि जैसे कि उपनिषद हैं, कुछ उपनिषद वो कहते हैं कि यज्ञ करने से कोई फ़ायदा नहीं है, इससे मोक्ष नहीं मिलेगा।
हम्म।
तो अगर आपको मोक्ष चाहिए, ये जीवन मरण की जो सिलसिला है इससे मुक्ति चाहिए, तो हमको ये यज्ञ का रास्ता छोड़ना पड़ेगा।
हम्म। हम्म।
और उस समय ये डिबेट होता है वहाँ, उस समय के जो बुद्धिजीवी थे, और उस समय वो कहते हैं कि भक्ति, जैसे श्वेतांबर उपनिषद, श्वेताश्वत तारा उपनिषद में डिस्कस होता है कि भाई भक्ति से ही आपको मुक्ति मिल सकती है।
हम्म। हम्म।
तो भक्ति का जब जोर पकड़ती है भक्ति की भावना, उस टाइम से उसके थोड़े समय बाद मूर्ति पूजा भी शुरू होती है,
तो ये कह सकते हैं कि वो पहला भक्ति काल था एक तरीके से।
कह सकते हैं। लेकिन जो इम्पोर्टेंट बात जो मैं कहना चाह रही हूँ वो ये है कि जो जिसको हम हिंदू धर्म आज कहते हैं, उस हिंदू धर्म की विशेषता ये थी कि जो आम तौर पर लोगों में जो भावनाएं थी, धार्मिक भावनाएं थी, उनको उसने अपनाया और ऊंचा उठाया।
जी। हम्म।
क्योंकि मूर्ति पूजा वैदिक धर्म में नहीं है, वैदिक धर्म में यज्ञ का जोर है। तो ये धीरे धीरे वैदिक धर्म अपने आप को कैसे उसका विस्तार होता है और मूर्ति पूजा फिर हिंदुइज्म का जो अब जो आजकल जो हिंदुइज्म है उसका जो प्रमुख रूप है वो है मूर्ति पूजा।
हम्म।
तो this is very interesting facet of the development of Hindu religion, Hindu civilization. सभ्यता, हिंदू सभ्यता की विशेषता ये है, ये किसी को एक्सक्लूड नहीं करती, ये सबको सम्मिलित करती है और जो छोटे से छोटा वर्ग है उनकी भावनाओं, उनके भगवानों को ऊंचा उठाती है।
हम्म। जी। और इसमें एक बहुत ही रोचक जो आपने दिखाया है कि किस तरीके से मंदिरों का जो निर्माण होना शुरू हुआ, वहाँ तक जाते वक्त भी बीच में एक ऐसा फेज़ आता है जहाँ पे जो आज हम मंदिर जिसको कहते हैं उस तरीके के मंदिर का एक कॉन्सेप्ट जो है वो अलग था, चेक खुला होता था।
जी।
और जैसे हिलियोडोरस जहाँ पे आप, मैं वहाँ पे गया हूँ विदिशा में, तो वहाँ पे मैंने देखा, तो वो मुझे उस समय नहीं पता था कि इस ये भी मंदिर की तरीके से लोग इसको देखते थे।
जी। लेकिन ये आपने कहा कि हेलियोडोरस का अभी खुला मैदान में है, लेकिन जब आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ India ने पाँच छः बार उस एरिया में एक्सकवेशंस किए और वो जो एक्सकवेशंस किए तो उन्होंने देखा कि यहाँ पर एक पिलर नहीं, एक खंबा नहीं, हेलियोडोरस का खंबा नहीं, कम से कम नौ खंबे थे,
जी। हम्म। हम्म।
एक लाइन में थे और हेलियोडोरस उसमें एक था।
एक था।
तो नौ खंबे थे, इसका मतलब है कि यहाँ पे वृष्णि हीरोज, वृष्णि परिवार जिसमें वासुदेव थे, तो उनके बेटे, उनके पुत्र इत्यादि के आ, के, के लिए मंदिर बनाया गया था।
हम्म।
तो हेलियोडोरस अगर, अच्छा आपने अगर मेरी पुस्तक देखी है तो हेलियोडोरस जो इंस्क्रिप्शन की पिलर है, फोटो है, उसके बिल्कुल पीछे जो मंदिर का शेष बचा है उसकी मैंने फोटो दी है।
हम्म। अच्छा।
तो वहाँ पर भी मंदिर था, लेकिन आपका कहना ये ठीक है कि भाई पहले
हम्म। मंदिर का स्वरूप अलग होता था।
स्वरूप के अलावा जो मंदिर, जो जिसकी भी पूजा करते थे उसका एक ह्यूमन फॉर्म नहीं देते थे, मूर्तियां नहीं होती थी, तो चिन्ह होते थे, जैसे कि विष्णु पद है ना, बुद्धा, बुद्धा के भी you know उसके जब वो महल छोड़ रहे हैं, महाप्रस्थान, निर्वाण वगैरह के उनकी फीट होती थी, चक्र होता था, तो ये सिंबल से इनको दिखाते थे।
हम्म, बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म। जी।
बुद्धा को कभी नहीं दिखाया, उनकी, उनका सिंहासन दिखाते थे खाली।
हम्म।
लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि मूर्तियां एक ही समय बनी, एक ही स्थान पर।
हम्म।
Mathura वो जगह थी, वहां पर ऑलमोस्ट साइमल्टेनियसली जैन, बुद्धा और जो हम आजकल हिंदू कहते हैं उन धर्म की मूर्तियां उसी जगह लगभग उसी समय बनी।
हम्म। हम्म।
और इससे ज़्यादा रोचक बात यह है कि जो कारीगर थे, जो क्राफ्ट्समैन थे, जो आर्टिजन्स थे, जो मूर्तियां बनाते थे, उनकी वहाँ पे कॉलोनीज होती थी।
हम्म।
तो वो ही आर्टिजन्स, वो ही कारीगर तीनों धर्मों के भगवानों के मूर्तियां बनाते थे।
हम्म।
तो
वो शायद अपने आप को अलग मानते ही नहीं थे।
अलग मानते ही नहीं थे।
हम्म।
अगर आप जैन, बुद्धा और विष्णु का देखें तो उनकी इतनी सिमिलैरिटीज हैं।
हम्म।
विष्णु पद हैं, बुद्धा के पद हैं, विष्णु के अवतार थे, बुद्धा के अवतार थे।
हम्म।
और जैन्स कहते हैं कि वासुदेव हमारे ट्वेंटी सेकेंड जो तीर्थंकर थे उनका कज़न था।
हम्म।
तो इन तीनों धर्मों ने, धर्म पता नहीं उचित शब्द है कि नहीं, पंथ, लेकिन शुरुआत में इन्होंने एक दूसरे से मतभेद नहीं किए और वही कारीगर थे, वही मूर्तियां बनाते थे और कितने गॉड्स कॉमन थे।
पंथ कह सकते हैं। हम्म। हम्म।
जैसे कुबेर, ये तो है नहीं कि भी कुबेर सिर्फ हिंदू मंदिरों में मिलते हैं, वो जैन्स में भी मिलते हैं।
हम्म। हम्म। जी बिल्कुल बिल्कुल।
और आज के समय हम सोचते हैं कि स्तूप जो हैं वो केवल बुद्धा से, लेकिन पहला स्तूप Mathura में कंकली टीला है, वहाँ पर जैन्स का मिला।
हम्म। बुद्धिस्ट। हम्म। अच्छा।
हाँ, तो और वो विंसेंट स्मिथ ने एक पुस्तक लिखी थी 1901 में, उसका नाम था द जैन स्तूपा।
हम्म।
उसको आप ऑनलाइन अभी भी देख सकते हैं और उसमें वो दिखाते हैं कि हमको यहाँ पे क्या-क्या मिला और वो स्तूप, जैन स्तूप के बारे में विवरण करते हैं।
ठीक। हम्म।
और जैन स्तूप और बुद्धिस्ट स्तूप उनके बाहर से बिल्कुल एक जैसे लगते थे, पता नहीं चलता था कि ये बुद्धिस्ट स्तूप है या जैन स्तूप है।
हम्म।
और जो कनिष्क हैं, कुषाण शासक कनिष्क, तो उनके बारे में एक प्रसिद्ध कहावत है कि एक दिन जब वो, क्योंकि वो तो बुद्धिस्ट थे, तो एक दिन वो जैन स्तूप में जाकर बुद्धा की आराधना करने लगे।
हम्म। हम्म।
फिर बाद में उनको लगा ये तो गलत स्तूप में मैं घुस गया।
हाँ।
तो शायद जैन्स ने स्तूप बनाना इसलिए बंद किया ताकि हमारी कुछ तो पहचान अलग हो बुद्धिज्म से।
हम्म।
तो ये जैसे कि हमको इतिहास जो पढ़ाया है वो है कि भारत में जो पंथ थे, जो संप्रदाय थी, आपस में हमेशा उनका संघर्ष रहता था, वो मतभेद रहते थे, झगड़े होते थे।
विभिन्नताओं पर ज़्यादा जोर दिया गया है।
हाँ, लेकिन जब हम एक्चुअल देखते हैं तो हम देखते हैं वो,
बहुत समन्वय था।
हाँ, और देखिए कोई भी स्थान नहीं था धार्मिक स्थान जहाँ पे केवल एक पंथ के मंदिर हों। चाहे आप एलोरा ले लीजिए, अजंता ले लीजिए, उदयगिरी ले लीजिए।
हम्म।
उदयगिरी चंद्रगुप्त ने बनाया था, वो परम भागवत अपने आप को कहते थे, विष्णु के भगत थे।
हम्म। गुप्ता पीरियड।
हाँ, लेकिन वहाँ पे उदयगिरी केव्स में जो प्रमुख केव थी विष्णु के लिए, उसके बगल में उनके चीफ मिनिस्टर ने शिव के लिए मूर्ति, शिव की के लिए केव बनाई और वहाँ पे शिव की मूर्ति की स्थापना की।
हम्म। विष्णु। हम्म। हम्म।
और सबसे अच्छी बात यह है कि चंद्रगुप्त उस केव में जाते हैं और जो मिनिस्टर हैं वो इंस्क्रिप्शन है वहाँ पे जो अभी भी है कि भाई चंद्रगुप्त इस केव में आए थे।
हम्म। हम्म।
तो राजा को भी ये नहीं था कि भी मैं तो परम भागवत हूँ तो मैं शिव की उसमें कैसे जा सकता हूँ।
जी।
और उदयगिरी में ही उन्होंने जैन्स को भी आ, कहा कि भी आप भी बनाइए।
हम्म।
तो ये जग ये जो विशेषता है, खजुरा है, राजाओं के मंदिर हैं और उनके आ, मंत्री थे जैन्स। तो एक जगह राजाओं के मंत्री मंदिर हैं और दूसरी स्थान पर उनके।
हम्म।
तो ये हमेशा ये एक विशेषता रही है हमारे संस्कृति सभ्यता की।
इसमें जैसे मैंने कहा कि ये एक संस, सनातन धर्म की भी कहानी है। इसमें सबसे जो अच्छा एग्जाम्पल है वो जिस तरीके से श्री कृष्ण, नारायण, गो गोपाल, इन सब का जो शायद ये कभी, हाँ जी विष्णु, जो वैदिक गॉड थे, उनका जिस तरीके से पंथ, शायद ये अलग अलग पंथ रहे हों और फिर इनका भागवत पंथ एक बनता है और इसका प्रचार होता है।
विष्णु, बिल्कुल बिल्कुल।
मैं एक लाइन पढ़ना चाहूँगा, आपने बहुत अच्छे से इसको लिखा है। The evolution of Bhagavata cult summed up summed up the Indian spiritual tradition, assimilate all the expressions of sacred and assimilate so completely that it was impossible to tell who was the assimilator and who the assimilated.
बिल्कुल। अब जैसे कि हम सबको पता है कि विष्णु वैदिक गॉड थे, लेकिन उपनिषद, छांदोग्य उपनिषद में हमारे को Vasudeva Krishna के बारे में पता चलता है।
जी। जी। हम्म।
छांदोग्य उपनिषद पहला उपनिषद है या जिसमें Vasudeva Krishna, सॉरी, देव की पुत्र कृष्ण का जिक्र है। तो देव की पुत्र कृष्ण का स्पष्ट मतलब है कि ये अलग हैं विष्णु से।
हम्म। जी।
और उसके बाद जैसे आपने बताया एक नारायण भी हैं, और लास्ट एक आते हैं
जी। गोपाल।
गोपाल। और ये गोपाल कौन है? ये जो ग्वाले कम्युनिटी थी उनके
हम्म। मुखिया होंगे।
मुख्य नहीं, मुख्य नहीं थे, उन उनको वो इनकी पूजा करते थे।
अच्छा।
गोपाल।
ठीक ठीक।
तो over a period of centuries Devaki पुत्र कृष्ण ने विष्णु को अपनाया, नारायण को अपनाया और कृष्ण गोपाल को अपनाया।
जी। हम्म।
और ये जो बना, इस धर्म ने या पंथ ने आपको अपना नाम रखा Vaishnav.
हम्म।
Vaishnav in honour of Vishnu.
Ji.
Vishnu के नाम पे इस, इनका हो गया वैष्णव।
हम्म।
और इसमें आज जो हम कृष्ण को जानते हैं और जिनकी हम इनका बर्थ, इनके जीवन की सब घटनाओं को हम सेलिब्रेट करते हैं, तो वो हैं कृष्ण ग्वाला।
हम्म। हम्म।
तो जो कृष्ण जिनकी गोपाल गोपाला कम्युनिटी थी उनको पूछती थी, अब वो इतने ऊंचे स्तर पे हो गए कि वो ऑल India गॉड हो गए।
हम्म। और ये ऐसे होता ही रहता है सनातन धर्म में, ये कहानी है जैसे मैंने कहा।
और ये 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 हर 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 स्टेज पे।
हम्म।
तो अब आपसे कोई पूछे या मुझसे कोई पूछे कि भाई which is the most popular form of Vishnu, तो हम कहेंगे Krishna.
हम्म।
Which is the most popular form of Narayan, Krishna. तो मतलब कि इतना मिश्रण हो गया है।
मिश्रण हो गया है। हम्म।
And that is the beauty of our culture and civilization. हम किसी को अलग नहीं रखते।
हम्म। और एक बहुत बड़ा समाज को बनाने का भी, एक बांधने का, स्पिरिचुअल ट्रेडिशन में बांधने का, कि सबको इंक्लूड करो और सबको, चाहे मतलब एक छोटी सी कम्युनिटी का कोई वो है, वो भी ईश देवता है, वो भी एक बहुत बड़ा पूरे पूरे धर्म का बन सकता है, अवतार हो गया सीधा विष्णु का, hmm.
बिल्कुल। बिल्कुल। वो वो अवतार हो गया एक विष्णु का। So this is something which is you know लोग कहते हैं कि जैसे कि कुछ uh, एक इतिहासकारों का वर्ग है जो कहता है कि भाई हिंदू धर्म you know it was very exploiting और लोअर कास्ट को तंग करता था।
हम्म। हम्म।
मैं उन चीज़ों में जा नहीं रही, लेकिन जो वास्तविकता है कि जो हिंदुइज्म जो धर्म बना उसने इस देश के, इस भूमि के किसी भी भगवान के रूप को नकारा नहीं।
हम्म। हम्म।
जैसे कि फीमेल गॉडेसेस हैं, उमा है, पार्वती है, ये सब देवी के रूप में सब forms of Parvati, you know.
hmm. जी।
तो क्योंकि जहाँ पे भी गए और वहाँ पे जो लोकल गॉडेस है उसको नकारा नहीं, उसको एक पार्वती का एक रूप माना।
इंक्लूसिव है ना, देखो कितना।
हाँ, तो लेकिन प्रॉब्लम यह है कि हमको ये ऐसे पढ़ाया नहीं जाता।
हम्म।
हमको पढ़ाया जाता है कि यहाँ पे सबका शोषण ही होता था और एक वर्ग था वो सबके ऊपर अत्याचार करता था, उनका शोषण करता था, उनको दबा के रखता था और अपना धर्म उस पर थोपता था, which is totally wrong, you know.
हम्म। हम्म। hmm. ये तो एक तरीके से अ, जोड़ के चलने का है, बल्कि अपना थोपा ही कहाँ, जब वो उनका भी उनको इतने स्तर पर पहुंचाया, अ, उनके पूरे ईष्ट देवता को पूरी धर्म का ईष्ट देव बनाया, तो ये तो बहुत बड़ी बात है।
उल्टा, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हाँ। आप मेरे को बताइए कि आज हिंदुस्तान में वैदिक विष्णु का कोई मंदिर है?
जी। हम्म, कोई नहीं होगा।
मेरे को तो जानकारी नहीं है कि वैदिक विष्णु जो टॉप पे थे, अगर आप इस, इस तरह से बात करें तो वैदिक विष्णु का तो कोई मंदिर नहीं है।
हम्म। हाँ, बिल्कुल।
मंदिर है कृष्ण के।
हम्म।
You know
उसी तरीके से हम शिव जी का भी देखते हैं, पहले रुद्र उनका रूप था, फिर शिव जी हुए।
बिल्कुल बिल्कुल।
अब वो हो सकता है कि वो अलग हों, शिव कहीं और के हों या रुद्र कहीं और के हों, उन दोनों का फ्यूजन हुआ, उनको एक स्वरूप दिया गया।
और और फिर आप बता नहीं सकते कौन।
बता नहीं सकते। हाँ, <laughs> वही जैसा आपने लिखा कि कौन असिमुलेट हुआ और कौन असिमुलेटर था, तो ये तो जीनियस है जो पढ़ानी चाहिए।
हाँ हाँ हाँ।
अ, अच्छा, कुछ लोगों को ये भ्रम है कि जैसे जो केस था अयोध्या का, अ, वैसा ही कुछ पेज जो है वो फंसा हुआ है अ, आपके Mathura में भी और काशी में भी। तो वहाँ पे अगर हम सिर्फ हिस्टोरिकल रेफरेंसेस की बात करें, चाहे वो लिटरेरी सोर्सेज हों या Epigraphic सोर्सेज हों, तो उनमें यहाँ Mathura में कितना केस स्ट्रॉन्ग है कंपैरिजन में, अयोध्या के कंपैरिजन में?
देखिए, अयोध्या में आ, सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण सबूत एएसआई के excavations, archaeological survey of India ने जो इलाहाबाद हाई कोर्ट के आदेश पर वहाँ पे खुदाई की, तो उस खुदाई ने क्या दिखाया?
जी। हम्म।
उस खुदाई ने ये साबित किया कि सेकेंड मिलेनियम बीसी तब से वो साइट होली साइट थी, सेक्रेड साइट थी।
हम्म।
वहाँ पर कभी भी राजा के लिए या कोई महल नहीं बना या ऑर्डिनरी लोगों के लिए घर नहीं बने।
हम्म। हम्म।
वहाँ पर एएसआई को जो खुदाई में मिला, एक के बाद एक सेक्रेड स्ट्रक्चर्स, मतलब सर्कुलर श्राइन मिली, एक के बाद एक होली साइट्स।
हम्म।
लेकिन Mathura, अयोध्या में इंस्क्रिप्शन कोई खास नहीं मिला except the Vishnu Hari inscription जो बाबरी मस्जिद के दीवारों से गिरा जब 1992 में।
हम्म।
तो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट, मैं लोगों की भावना नहीं की बात नहीं करी, क्योंकि लोगों को तो शुरू से था कि भाई ये राम जन्मभूमि है, तो ये सबसे ज़्यादा जैसे इम्पोर्टेंट था एएसआई की एक्सकवेशंस।
मंदिर है, जन्मभूमि है।
उसके अतिरिक्त हमारे पास दो विदेशी भारत आए और उन्होंने भारत में आ, मतलब बहुत स्थानों पर गए, और आ, सबसे पहला था विलियम फिंच और दूसरे थे एक जेजुइट पादरी जोसेफ टिफनथेला।
हम्म।
अब दोनों उनको पता नहीं था कि उनके जो लेख हैं बाद में इतने काम आ सकते हैं कि 400-500 साल बाद जो देखा लिख लिया।
हम्म। हाँ, वो तो उन्होंने जो देखा वो लिख दिया। हम्म।
और दोनों कहते हैं कि यहाँ पे वो मुसलमान और नमाज का कोई जिक्र नहीं करते।
अच्छा।
हाँ, दोनों। और वो कहते हैं कि हिंदूज आते हैं यहाँ पे, हिंदूज का जिक्र करते हैं। और जोसेफ टिफिनथेला जो हैं वो एक्चुअली कहते हैं कि यहाँ पे हिंदूज ने जो आंगन है मंदिर के आगे, मतलब जो खुला है, वहाँ पर उन्होंने पालना बनाया है।
हम्म।
पत्थर का पालना बनाया और पालने के आसपास वो आके परिक्रमा करते हैं रामनवमी। रामनवमी का भी वो जिक्र करते हैं।
हम्म।
और उसके बाद हमारे को जयपुर में एक पेंटिंग मिली है जिसमें वो दिखाया कि अठारहवीं शताब्दी, वो अठारहवीं शताब्दी की पेंटिंग है, वो दिखाएं कि जो आए हैं वो अठारहवीं शताब्दी के वस्त्र पहने हुए हैं और परिक्रमा कर रहे हैं।
हम्म।
तो अब ये बहुत इम्पोर्टेंट सबूत था, क्योंकि जब इलाहाबाद हाई कोर्ट में इस केस की सुनवाई हुई तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि 1528 में तो बाबर ने मस्जिद बना दी, उसके बाद 1858, ये 300 साल आप सबूत दीजिए आप कहाँ थे वहाँ पे,
हम्म। अच्छा, उनको बोला।
बाबरी पार्टी।
हम्म।
तो पहला सबूत बाबरी पार्टी कब देती है वो है 1858 का, वो मैं बताऊंगी क्यों।
जी।
तो 1528 से 1858 तक आप कोई सबूत नहीं दे सके, और हिंदूज का तो बहुत सबूत हैं, जैसे मैंने दो आपको ये फॉरेन ट्रैवलर्स भी बताएं, और वो हिंदूज वो मुसलमानों और नमाज का कोई जिक्र ही नहीं करते।
हम्म।
तो आठ तीन सौ साल से अधिक, एक्चुअली 1528 से 1858, तो 1858 में अंग्रेज, 1857 में बगावत हुई थी, ग्रेट रिवोल्ट, 1858 में अंग्रेज़ों का शासन वहाँ पे लागू हुआ था।
हम्म। जी।
तो 1858 में पहली बार एक जो मौलवी थे बाबरी मस्जिद के, वो एक केस फाइल करते हैं फैज़ाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में।
हम्म।
उस केस के हम बारे में हम बाद में बात कर सकते हैं, लेकिन उस केस में इंटरेस्टिंग बात है, वो कहते हैं कि मैं मुतवल्ली हूँ कहाँ का, मस्जिद ए जन्म स्थान।
<laughs>
तो वो वो हमारे पास है, उनकी जो अपील है।
हम्म। जी जी जी।
हाँ, तो आप उस स्थान को मस्जिद है जन्म स्थान क्यों बोल रहे हैं? जन्म स्थान का मस्जिद से क्या लाभ?
हम्म।
मतलब ये इटसेल्फ इज एन एडमिशन कि भाई जन्म स्थान पर बनी है। तो वो उसके आगे और लंबी कहानी है, we can discuss it later. तो ये सबूत अयोध्या में एएसआई, ये दो फॉरेन ट्रैवलर्स, और उसके बाद 1858 के बाद तो बहुत सारा सबूत है।
मतलब लीगल डॉक्यूमेंट कुछ नहीं था, बस ये था कि यहाँ पे पूजा होती रही निरंतर, ये इन सबूतों से ये पता चला।
18
पोजेशन था हिंदुओं के पास।
क्योंकि वो दो फॉरेनर्स आए और पालना जो कोर्टयार्ड में है, आंगन में है, उसकी पिक्चर है और वो परिक्रमा कर रहे हैं।
हम्म। ठीक है। हम्म। मतलब लीगल डॉक्यूमेंट नहीं है कि ये हमारी है, है ना, राम मंदिर के केस में।
और जब वो लीगल डॉक्यूमेंट का तो मतलब नहीं नहीं, लेकिन लेकिन जब कोर्ट ब्रिटिश कोर्ट में अयोध्या फैज़ाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में जब केस शुरू होता है सुनवाई, तब शुरू से वो वहाँ पर हैं।
ठीक है। अ, अ, हम्म। जी जी। अच्छा हाँ बिल्कुल।
जो महंत हैं वो मंदिर, पहले तो मंदिर के अंदर भी जाते थे क्योंकि मुसलमान कोई था ही नहीं वहाँ पे, ठीक है ना।
हाँ बिल्कुल।
तो लेकिन हाँ, लेकिन जब 1858 के बाद वो मुतवल्ली वहाँ पे आता है और कहता है मैं जन्म स्थान का, मस्जिद है जन्म स्थान का हूँ, उसके बाद हमको दिखता है कि जो पंडित थे, जो मंदिर के इंचार्ज थे, पुजारी वगैरह, वो वहाँ पर राम चबूतरा बनाया हुआ था।
तो पूजा होती रही वहाँ पे निरंतर। हम्म।
और वो राम चबूतरा, सोच भी मतलब हैरानगी की बात है कि वो राम चबूतरा बस खुले था, खुला था और उस पर वो बैठते थे।
हम्म।
अब बारिश में से भी नहीं हटते थे, सर्दी में, गर्मी में, मतलब कि वो था कि भाई हमको ये जगह नहीं छोड़नी है।
हम्म।
तो उन्होंने अंग्रेज़ों को कहा कि भाई आप हमारे को इस, ये जो चबूतरा है ये तो हमारा है, चबूतरे के ऊपर तो कोई ओनरशिप की डिस्प्यूट नहीं है, तो हमारे को चबूतरे के ऊपर थोड़ा सा कुछ बनाने दो ताकि बारिश और गर्मी और सर्दी से हम बच जाएं।
हम्म।
तो ये तीन लेवल ऑफ ब्रिटिश कोर्ट्स ने ये केस सुना और उन्होंने कहा कि हंड्रेड परसेंट ये आपका है राम चबूतरा, छोटा सही तो जगह है और हम समझ सकते हैं कि आपको कितनी दिक्कत होती है, लेकिन आ, हम आपको परमिशन नहीं दे सकते इसके ऊपर कुछ बनाने की, क्योंकि ये जो एरिया है इसमें बहुत टेंशन है, तो आपको हम आपकी मदद नहीं कर सकते हैं, लेकिन हम मानते हैं, ये भी जजमेंट है कि आपके साथ बहुत अन्याय हुआ है।
जी। हम्म। हम्म।
तो उसके बाद तो चल रहा है, ठीक है, उसके बाद now you talked about Mathura.
हाँ, उसके कंपैरिजन में यहाँ पे केस कितना स्ट्रांग है?
अब Mathura Mathura का केस तो आप इमेजिन नहीं कर सकते कितना स्ट्रांग है,
हम्म।
क्योंकि अब जो मैं सबूत दे रही हूँ ये आज के नहीं है, ये आर्कियोलॉजिस्ट ने खुदवाई की थी अंग्रेज़ों के शासनकाल में, जब आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ India उन वो मैन कर रहे थे, तो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ India ने यहाँ पे विदिशा में भी एक्सकवेशंस किए, वहाँ पे भी उनको वो इंस्क्रिप्शन मिला और वासुदेव का एटसेट्रा एटसेट्रा।
हम्म।
लेकिन क्योंकि हम Mathura की बात कर रहे हैं, तो Mathura में पहला इंस्क्रिप्शन जो हमको मिलता है, जिस जगह को हम आज कटरा केशव देव बोलते हैं, उस जगह से पहला इंस्क्रिप्शन मिला है।
हम्म। हम्म।
और वो इंस्क्रिप्शन हम डेट कर सकते हैं क्योंकि इंस्क्रिप्शन खंडित है। Mathura में जो भी हमको इंस्क्रिप्शन मिले हैं कोई सब पूरा साबुत नहीं है क्योंकि वहाँ पे इतनी बार आक्रमण हुए। तो ये इंस्क्रिप्शन मैंने बोला कि इंडिपेंडेंस से पहले खुदाई में मिला था। ये इंस्क्रिप्शन कहता है कि एक व्यक्ति है, वो कहता है मैं वासु हूँ, उसका नाम वासु है, और वो कहता है कि यहाँ पर मैं एक बना रहा हूँ इमारत, उसके इमारत के पार्ट्स जो हैं उनको डिस्क्राइब करता है कि इस इमारत में तोरण, तोरण मतलब आर्च, और एक क्वाड्रेंगल है, इसके इस तरफ इस तरफ ये ये बिल्डिंग है।
हम्म। हम्म।
और सबसे इम्पोर्टेंट बात है वो मैं कहाँ बना रहा हूँ, क्यों बना रहा हूँ। वो कहता है मैं ये वासुदेव के महास्थान पर बना रहा हूँ।
हम्म।
क्योंकि इंस्क्रिप्शन पूरा नहीं है तो हम ये नहीं कह सकते कि भाई महास्थान का क्या मतलब था उसका, लेकिन अंदाज़ा लगा सकते हैं कि महास्थान का मतलब ग्रेट प्लेस, तो या तो ये कृष्ण की का जन्म स्थान है, क्योंकि महास्थान उनके जीवन से कोई इंपॉर्टेंट घटना से संबंधित है, तो या तो ये इनका जन्म स्थान था या या यहाँ पर उन्होंने कंस को मारा या कुछ कोई इंपॉर्टेंट बात है।
जी।
लेकिन ये इंस्क्रिप्शन हम डेट कर सकते हैं क्योंकि जो पार्ट बचा है वो कहता है कि हम इस राजा के शासनकाल में बनाया है, मैं बना रहा हूँ ये, तो वो राजा जिनके शासनकाल में ये बना रहे हैं वो पंद्रह कॉमन ईरा में उनका शासन खत्म हो जाता है।
हम्म।
तो मतलब ये इंस्क्रिप्शन है ओवर टू थाउजेंड ईयर्स अगो,
बिल्कुल।
है ना। तो ये जो इंस्क्रिप्शन है इसको हम चैलेंज नहीं कर सकते। अगर हम मंदिर के पक्ष में नहीं हैं, जैसे कुछ विद्वान Mathura में मंदिर के पक्ष में नहीं होंगे, लेकिन वो ये जो सबूत है, ये जो सौ साल पहले हमको सबूत मिला है, इसको तो ये नहीं कह सकते कि भाई ये अभी हिंदुओं ने अभी इंस्क्रिप्शन
हम्म। हम्म। जैसे <clears throat> Ayodhya में कहा था कि ये जब बाबरी गिराई थी तो वहीं उन्होंने ला, ला के रख दिया था।
ला के रख दिया था, तो ये तो नहीं कह सकते आ, क्योंकि ये तो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ India उस टाइम वो रिपोर्ट्स निकालते थे, तो उन उसमें आपको रिपोर्ट मिलेगी।
हम्म। जी।
और अंग्रेज़ इतिहास आर्कियोलॉजिस्ट, इंडियन आर्कियोलॉजिस्ट सबने इस, क्योंकि इतना इम्पोर्टेंट इंस्क्रिप्शन था, बहुत से लोगों ने इसकी ट्रांसलेशन की है और सबने महास्थान के ऊपर, हाँ।
हम्म। एम्फेसाइज किया।
अच्छा, अब इस इंस्क्रिप्शन की एक और इम्पोर्टेंस है। जो लोग कहते हैं कि कटरा केशव देव पे कृष्ण का मंदिर सदियों पहले था, वो इसको पहला सबूत पेश करते हैं, क्योंकि ये कटरा केशव देव से मिला है और महास्थान है और कहते हैं वासुदेव के लिए बना रहे हैं।
हम्म।
So this is the importance of this. उसके बाद आ, मोरा वेल इंस्क्रिप्शन, एक कुएं में एक इंस्क्रिप्शन मिलता है
वहीं पे, ठीक।
आसपास, क्योंकि क्या है कि Mathura का इतना तहस नहस हुआ कि कोई मूर्ति किसी कुएं में मिलेगी, कोई कहीं और मिलेगी, क्योंकि आपको पता है महमूद गजनवी ने कितना आक्रमण किया, तहस नहस कर दिया।
हम्म। हम्म। जी। और जैसे आपने Flight of Deities में बताया भी था कि किस तरीके से बचाते थे मूर्तियों को, कहीं दबा देते थे, उसके बाद पता नहीं कब निकलती थी।
हाँ हाँ, और कभी निकलती भी नहीं थी क्योंकि भूल जाते थे वो आज, क्योंकि जिन्होंने छुपाई थी वो मर गए थे और उन्होंने बता नहीं, और उन्होंने राज नहीं दिया था किसी को कि भी हमने कहाँ छुपाई है।
बिल्कुल, वो आज निकल रही हैं कई जगह। बिल्कुल, हजारों साल हो गए अब तो। हम्म। बिल्कुल।
सो, अब मोरा वेल इंस्क्रिप्शन कहता है कि हम एक पत्थर की इमारत बना रहे हैं, वो एक इम, और वो इमारत किसके लिए है? पांच वृष्णि हीरोज, पांच वृष्णि वीर।
हम्म।
और ये वृष्णि वीरों की भाई ये वासुदेव का परिवार है क्योंकि ये वृष्णि थे। तो पांच वृष्णि हीरोज और उनके उन वो स्वयं वासुदेव, उनके बड़े भाई संकर्षण एटसेट्रा। हैरानगी की बात यह है कि 1911 मतलब लगभग 100 साल हो गए, वहाँ पर दोबारा एक्सकवेशंस किए और वहाँ पे मूर्तियाँ मिली।
हम्म।
तो दो मूर्तियाँ पुरुषों की थी, हेड नहीं था और टांगे नहीं थी, सिर्फ बॉडी थी।
हम्म।
और जो प्रसिद्ध जाने माने रिस्पेक्टेड हिस्टोरियंस और आर्ट हिस्टोरियंस हैं, उन्होंने ये कहा है कि ये मूर्तियां वासुदेव और संकर्षण की लगती हैं,
हम्म।
और हाँ, जिनको हम बलराम कहते हैं।
बलराम जिनको हम जानते हैं।
और फिर थोड़े समय के बाद एक स्त्री की मूर्ति मिलती है, उसके पेडेस्टल पे, उसका भी धड़ ही है, मतलब हेड और वो नहीं है, पेडेस्टल पे इंस्क्रिप्शन मिलता है।
हम्म। हम्म।
तो वो कहते हैं ये उनकी बहन है। तो ऐसा सबूत मूर्तियां हमको अयोध्या में नहीं मिली।
हम्म।
अयोध्या में हमको टेराकोटास बहुत मिले, लेकिन मूर्तियां हमको वहां पे नहीं मिली।
हम्म।
तो आपने कहा कि क्या सबूत है? ये बहुत ज़बरदस्त सबूत है। और इसके बाद बहुत से इंस्क्रिप्शंस और मिले हैं, और जो लास्ट इंस्क्रिप्शन है वो चंद्रगुप्त का है।
हम्म।
चंद्रगुप्त जिसको मैंने बताया उदयगिरी में
भागवत, परम भागवत जिन्होंने अपने आप को बताया।
परम भागवत, तो उनका भी एक इंस्क्रिप्शन यहाँ पे मिला है। उस, उस वो इंस्क्रिप्शन भी खंडित है, लेकिन उसमें चंद्रगुप्त का नाम है और भागवत, महाभागवत शब्द भी है। वो इंस्क्रिप्शन एक्चुअली भारत में नहीं है, वो पाकिस्तान में किसी म्यूजियम में है।
अच्छा।
हाँ, क्योंकि लाहौर म्यूजियम, सो uh, कहने का मेरा मतलब ये है कि जो हमको मिला है वो बहुत कम है, क्योंकि जो नष्ट किया गया वो इससे हज़ारों गुना ज़्यादा था।
हाँ, लाहौर म्यूजियम में है शायद। हम्म। हम्म।
तो लेकिन ये जो टूटे फूटे बचे कुचे मिले हैं, ये हमको हेल्प करते हैं कि उस समय का जो इतिहास था थोड़ा सा हम उसको उसका आइडिया हो जाता है।
तो ये तो Epigraphic evidence हुआ।
हाँ,
जुडिशियल रिकॉर्ड्स की अगर बात करें तो वहाँ पे स्ट्रॉन्ग कितना स्ट्रॉन्ग केस है?
अब जो मेरी पुस्तक है इसमें मैंने जुडिशियल रिकॉर्ड्स अंग्रेज़ों के टाइम के प्रोड्यूस किए हैं।
जी।
ये मेरे ख्याल से पहली बार है कि आम दर्शकों को ये रिकॉर्ड्स पढ़ने का मौका मिल रहा है।
हम्म।
तो एक्चुअली लेकिन जुडिशियल रिकॉर्ड्स पे आप ज़रा आगे चले गए मेरे हिसाब से, क्योंकि ये तो गुप्त पीरियड का हुआ।
हम्म। अच्छा। हम्म।
आ, उसके बाद पूरा सिलसिला आक्रमणों का था।
वो मैं वो मैं पूछूँगा उसके बाद हाँ उससे रिलेटेड मेरे दिमाग में है सवाल।
अच्छा ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, सॉरी।
जी।
तो क्या है कि जो जुडिशियल रिकॉर्ड्स हैं अयोध्या हमारे हम अयोध्या में हमको 1858 से मिलते हैं और वो सारे रिकॉर्ड्स फैज़ाबाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में थे।
नहीं नहीं कोई हम्म। हम्म। हम्म।
Mathura में हमारे को रिकॉर्ड्स 1815 से मिलते हैं।
हम्म।
सो 1815 से हमारे पास रिकॉर्ड्स हैं 1947 तक जब इंडिपेंडेंस हुई और उसके बाद भी, लेकिन हमको केवल इंटरेस्ट ये है इस पीरियड में इंडिपेंडेंस तक।
हम्म।
तो ये जो रिकॉर्ड्स हैं जो मैंने अपनी पुस्तक में काफ़ी सामने रखे हैं लोगों के, ये आ, इनकी विशेषता क्या है? इनकी विशेषता ये है कि जब Mathura मराठास के अंडर आया था 1770 में, तो ये मौलवीज वगैरह सब ईदगाह छोड़ के चले गए थे।
हम्म। हम्म।
उन्होंने कहा अब हमको यहाँ पे रहने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि हम अपना कहीं और जाके रोटी रोज़ी का सिलसिला करें।
ये ईदगाह औरंगजेब ने बनवाई थी मंदिर तोड़ के।
हाँ हाँ जी।
जी।
तो ये आ, चले जाते हैं और ये मराठास इसको गवर्नमेंट लैंड बोल देते हैं। और जब ईस्ट इंडिया कंपनी मराठास को हरा के 1803 में यहाँ पे आती है तो वो भी इसको नजूल लैंड बोलती हैं।
ठीक।
तो उसके बाद सडनली आ, वो दैट ईस्ट इंडिया कंपनी इस कटरा केशव देव तेरह पॉइंट थ्री सेवन एकर्स। अब मैं एक बात स्पष्ट करना चाहती हूँ, जब मैं कटरा केशव देव की बात करती हूँ, मैं पूरे 13.37 एकर्स की बात करती हूँ।
हम्म। जी।
जुडिशल रिकॉर्ड्स में, रेवेन्यू रिकॉर्ड्स में इस कटरा केशव देव का कभी विभाजन नहीं हुआ।
हम्म।
वो एक इकट्ठा रहा एक परिवार के साथ, क्योंकि 1815 में ईस्ट इंडिया कंपनी ने ये राजा पटनीमल ऑफ बनारस को बेच दिया। अब वो जुडिशल रिकॉर्ड्स, रेवेन्यू रिकॉर्ड्स में उनका नाम दर्ज हो गया कि वो मालिक हैं।
ठीक।
अब सडनली ये ईदगाह की पार्टी वापस आ जाती है
हम्म।
और वो कहती है कि ये तो सेल इलीगल है और एक्चुअली ये कटरा केशव देव है ही नहीं, ये तो कटरा ईदगाह है और तो ये सेल आप कैंसिल कर दीजिए।
हम्म।
तो ये बहुत सारे जजेस ने, एक केस नहीं था, दसियों केस फाइल हुए, अपील भी हुई, अपील नहीं।
उनकी अपील भी हुई।
तो जो जजेस थे, अंग्रेज जज थे, उन्होंने लेकिन हर अपील को और हर बार जब किसी ने केस फाइल किया उसको बड़े ध्यान से, गंभीरता से सुना और अपनी इन्वेस्टिगेशन की और फिर अपनी जजमेंट दी।
हम्म।
और वो जजमेंट्स जो ब्रिटिश जजेस की हैं वो मैंने अपनी किताब में प्रोड्यूस की हैं और वो इतनी इम्पॉर्टेंट हैं क्योंकि उनको तो कोई मतलब नहीं था कि वो किस पार्टी का, वो वो तो जो डॉक्यूमेंट्स उनके सामने हैं।
हाँ सही बात।
तो उन्होंने कहा कि भाई आप एक डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस कर दीजिए कि ये Katra Keshav Dev was actually Katra Eidgah.
हम्म।
वो नहीं प्रोड्यूस कर पाए। वो कहते हैं कि कृष्ण चबूतरा तहखाना, उसका नाम था तहखाना, तो डॉक्यूमेंट्स प्रोड्यूस कीजिए, कोई नहीं प्रोड्यूस कर पाए। जजेस ने कहा जो यहाँ पे टेनेंट्स हैं वो सारा किराया पटनीमल के परिवार को दे रहे हैं।
हम्म।
जो छोटे मंदिर हैं, जो छोटी दुकानें हैं, वो सब पटनीमल और उनके उत्तराधिकारी को। जो पानी के बिल हैं वो उस परिवार के नाम पे आ रहे हैं। और जब अंग्रेज़ों ने Mathura sorry Vrindavan railway line बनाई तो उनको थोड़ा सा ज़मीन चाहिए थी, तो उसका जो कॉम्पेंसेशन था वो भी पटनीमल और उनके परिवार को दिया।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अगर आप मालिक थे या हैं तो बिल्स आपके नाम पे क्यों नहीं है? और रेलवे लाइन के लोगों ने आपको कंसेशन क्यों नहीं दिया, पेमेंट क्यों नहीं दी?
हम्म। हम्म।
तो अंग्रेज़ों ने कहा कि आप एक हार्डन्ड लिटिगेंट की तरह हैं, आप अपनी हार मानने को तैयार नहीं है जी, और आप बार बार नए नए
हम्म। लिटिगेंट जीवी। <laughs> हाँ।
पैतरे अपना रहे हैं।
अपना रहे हैं, लेकिन आपकी कोई स्टैंडिंग इसमें नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो ये देखिए Mathura अयोध्या में 1858 से था और यहाँ पे 1815 से पूरा रिकॉर्ड है। So the case at Mathura is what I would call foolproof.
अच्छा, इसमें जो डेवलपमेंट जो हुई तो हमारे पास 1968 तक ये हमारा पूरा का पूरा एक तेरह पॉइंट तीन सात एकड़ रहा हमारे साथ, मतलब श्री कृष्ण जन्मभूमि ट्रस्ट बन गया, इंडिपेंडेंस हो गया, तो उसके बाद फिर ट्रस्ट में चला गया।
एक सेकेंड, मैं just want to clarify for your viewers कि क्या है कि राजा पटनीमल के जो उत्तराधिकारी थे उनके ऊपर थोड़ा सा कर्ज था और वो कर्ज चुकाने की स्थिति में नहीं थे।
जी। जी। हम्म।
तो इस समय सेठ जुगल किशोर बिरला, उन्होंने कहा कि आप हमको दे दीजिए और मैं एक ट्रस्ट बनाऊंगा विशाल कृष्ण मंदिर के लिए।
हम्म। हम्म।
तो 1941 में पटनीमल के उत्तराधिकारियों ने बिरला को कटरा केशव देव बेच दिया और 1951 ने में जुगल किशोर बिरला ने ट्रस्ट बनाया, श्री कृष्ण जन्मभूमि ट्रस्ट।
हम्म। हम्म।
उसमें तीन लोग थे, उनमें प्रमुख थे मदन मोहन मालवीय, और ट्रस्ट का एक ही उद्देश्य था यहाँ पे विशाल मंदिर बनाना। यहाँ तक कि सारी डॉक्यूमेंट्स क्लियर हैं, मेरे पास भी हैं और उनके पास भी हैं, इसमें कोई डिबेट नहीं है।
जी।
अब प्रॉब्लम जो है, अब आप बताइए।
1968 में आ, एक ऐसी डेवलपमेंट होती है जो हमको उन्नीस सौ तिरानवे में पता चलती है।
एब्सोल्युटली।
ठीक है, तो वहाँ पे उन्नीस सौ तिरानवे में ये पता चलता है कि उन्नीस सौ अड़सठ में तीन एकड़ जो ज़मीन थी इसकी, वो ईदगाह को बेच, मतलब डील हुई जिसमें उनको दे दी गई वो ज़मीन। तो ये जो आज जो वहाँ पे मस्जिद है, जो ईदगाह है, जो कुछ लोग ऐसे सोचते हैं कि ये तो औरंगज़ेब के समय की है, जिस तरीके से बाबरी बाबर के समय की है, तो ऐसा नहीं है, ये सिर्फ तीस चालीस साल पुरानी ही है।
देखिए, बाबर की मस्जिद बाबर की ही थी, मतलब उसी के बन, समय की बनाई हुई थी, इसमें कोई दो राय नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
हाँ। हाँ। जी। लेकिन ये इतनी पुरानी नहीं है Mathura में।
लेकिन अब आपने ये बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा उठाया। 1968 में एक संस्था सामने आती है, मतलब वो थोड़े समय पहले थी लेकिन वो प्रमुख नहीं थी।
हम्म। हम्म।
कब बनी ये सारा डिटेल्स हमको नहीं पता।
हम्म।
अभी तक तो हम श्री कृष्ण जन्मभूमि ट्रस्ट को ही जानते थे।
जी।
अब 1968 में ये श्री कृष्ण जन्म स्थान सेवा संघ, ये सेवा संघ आती है और जो आ, केस विष्णु जैन ने Mathura डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में फ़ाइल किया है, तो उन्होंने सेवा संघ के जो मेंबर्स थे उसका भी ना, उनके भी नाम दिए हैं।
हम्म।
अब ये 1968 में सेवा संघ अचानक ईदगाह पार्टी के साथ समझौता कर देती है और तीन एकड़ ज़मीन कटरा केशव देव की उनको दे देती है।
हम्म। हम्म।
और जैसे मैंने कहा, कटरा केशव देव का कभी विभाजन नहीं हुआ। जब हम कहते हैं 13.37 acres was with the Hindu party, that was sold to Jugal Kishore Birla, वो ट्रस्ट पूरे 13.37 एकर्स के लिए।
hmm. हम्म। हम्म।
तो क्यों तीन एकड़ ज़मीन आपने ईदगाह पार्टी को दी?
हम्म।
ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसलिए क्योंकि ईदगाह पार्टी के पास तो कोई सबूत नहीं था पूरे अंग्रेज़ों के शासनकाल में, और इंडिपेंडेंस के एकदम बाद जुगल किशोर बिरला ने ट्रस्ट बना लिया।
हम्म। ये तो सबसे बड़ा कू है <laughs> जो हम बात नहीं करते जिसके बारे में।
तो तो ये इन्होंने तीन, अब अब सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट, अगर तीन एकड़ ईदगाह पार्टी को दे दिया तो वो तीन एकड़ है कहाँ?
हम्म। हम्म।
वो कटरा केशव देव में ही है या कहाँ दिया?
<clears throat> बिल्कुल।
वो जो डॉक्यूमेंट है वो कहती है कटरा केशव देव में। जो डॉक्यूमेंट उन्होंने प्रोड्यूस किया है एटीन सिक्स, 1968 के एग्रीमेंट की, वो बताती है इतना यहाँ से इतना यहाँ से, मतलब कि पूरा जो सरेंडर किया है लैंड उसका पूरा विवरण है, इतने इंच यहाँ इतने यहाँ, मतलब कि पूरा है।
हम्म। हम्म।
तो अगर आपने तीन एकड़ ज़मीन सरेंडर की है तो ऐसा प्रतीत होता है कि ये जो मस्जिद है या ईदगाह है ये एटीन, 1968 के बाद बनी है।
हम्म।
अगर ये 1968 के बाद बनी है, उस ज़मीन पर जो सेवा संघ ने इनको दी, तो people's worship act of 1991 can not apply to it, क्योंकि ये तो 1947 के बाद मस्जिद बनी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन आ, मतलब कि व्हील्स विद इन व्हील्स, तो आप इमेजिन करिए ये सेवा संघ ने किसी को बताया नहीं। आखिर सेवा संघ तो ठेकेदार नहीं थी ना, कृष्ण तो पूरे देश के हैं।
हम्म। बिल्कुल।
और आ, तो आपने समझौता कर लिया, आपने ज़रूरी नहीं समझा देश को बताने के लिए। ये राज कब खुला? ये राज तब खुला जब बाबरी मस्जिद गिर गई।
हम्म।
तो बाबरी मस्जिद गिरने के बाद Mathura के कुछ जो रहने वाले थे उन्होंने Mathura कोर्ट में केस किया कि भाई अभी तक Mathura में साल में दो बार नमाज पढ़ने आते थे मुस्लिम्स, अब बाबरी मस्जिद गिरने के बाद ये हर रोज़ आते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो कोर्ट ने यूपी गवर्नमेंट को कहा कि भाई आप बताइए, क्योंकि आपने तो पुलिस प्रोटेक्शन वगैरह दी है ना वहाँ पे, कि हर रोज़ के लिए तो आपने प्रोटेक्शन दी है, तो आप अपना बताइए।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
तब कोर्ट अलग गवर्नमेंट ने, यूपी गवर्नमेंट ने तब कोर्ट को खुलासा किया कि भाई ये तो 1968 में एग्रीमेंट हो गया था।
हम्म।
तो आप सोचिए कि
लेकिन ये बहुत आश्चर्यजनक है कि वहाँ पे मस्जिद बनी अड़सठ के बाद और किसी ने आपत्ति भी नहीं जताई।
नहीं, और किसी ने देखा नहीं क्या?
हाँ मतलब क्या सो रहे थे?
नहीं मे, मेरे पास तो इन प्रश्नों का कोई उत्तर नहीं है।
बहुत ही सरप्राइज है।
ये तो ये तो प्रश्न विष्णु जैन ने अपनी केस में रेज किए हैं।
हम्म।
लेकिन मैं आ, मेरे मन में ये आया कि अगर मस्जिद या ईदगाह बन रहा था तो भाई वो लोगों के आमने सामने ही बन रहा होगा ना।
हम्म। हम्म।
कैसे बना, किसके आड़ में बना, कैसे छुपा के बना, कब बना एक्चुअली?
हम्म।
क्योंकि तीन एकड़ ज़मीन का तो एग्रीमेंट है, अब वो तीन एकड़ ज़मीन पे बना है क्या?
हम्म।
क्योंकि वो कटरा केशव देव के ही 13.37 एकड़ से तीन एकड़ गई है।
हम्म। अच्छा ये जो ज़मीन जहाँ पे ईदगाह है आज मस्जिद है वो क्या महत्वपूर्ण स्थान है?
हम्म।
इन द सेंस कि वहाँ पे क्या वो उसको जन्म स्थान माना जाता है या?
देखिए, जो बिलीवर्स हैं
हम्म।
और जो जिन्होंने केस फाइल किया है, उन्होंने कहा है कि 1968 का जो एग्रीमेंट था उसमें कृष्ण भक्तों को और हिंदूज को एक्चुअली बेवकूफ़ बनाया।
हम्म।
बेवकूफ़ बनाया इन द सेंस कि एक आर्टिफिशियल प्रिजन बना दिया।
अच्छा।
कंस का जो कारागृह था वो उन्होंने आर्टिफिशियल बना दिया, जो लेकिन एग्जैक्ट प्रिजन जहाँ पे कृष्ण का जन्म हुआ था वो ईदगाह के नीचे है।
हम्म। अच्छा।
तो वो अगर आप Mathura जाते हैं तो वहाँ पे जो आपके गाइड्स होंगे वो आपको बताएंगे कि इसके तेरह दरवाजे थे और एक इस तरफ है, बाकी ईदगाह के अंडर हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन जो विष्णु जैन ने केस फाइल किया है उन्होंने कहा है कि एक आर्टिफिशियल प्रिजन बना दिया।
हम्म।
आर्टिफिशियल प्रिजन बनाया है और एक्चुअली जो प्रिजन जहाँ पे कंस का जो प्रिजन था वो ईदगाह के अंडर है।
हम्म।
अब सच क्या है ये तो हमको पता नहीं।
हम्म। तो ये जो एक्ट है उन्नीस सौ बानवे का तिरानवे का जो पी ओ डब्ल्यू एक्ट है जिसके तहत अब उन्नीस सौ सैंतालीस में एक कट ऑफ डेट लगा दी है कि जब वहाँ पे जो स्थिति थी वही रहेगी।
हम्म, हम्म,
तो उन्नीस सौ सैंतालीस की स्थिति तो ये थी कि जो पूरी की पूरी जो भूमि है वो हिंदुओं के पास थी लीगली।
हम्म।
तो ये तो इसके ऊपर लागू ही नहीं होता ये P P O W act.
लेकिन that ये ही तो लॉयर्स ने कहा है कि भाई ये तो nineteen nine 1968 के बाद बना है, तो ये nineteen 1991 people's worship act तो इस पर लागू नहीं होता।
हम्म। जी जी। हाँ।
और दूसरी बात यह है कि भाई हमको संघ, सेवा संघ बताए तो क्यों समझौता किया, क्योंकि आ, उनके ऊपर क्या दबाव था या राजनीतिक दबाव था हमको पता नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन जब भूमि आपके नाम पे रजिस्टर्ड है, सारे केसेस आप जीत गए हैं, तो आप क्यों विवश हुए इस समझौता?
हम्म। हाँ, ऐसी क्या व्यवस्था थी कि ये सब करना पड़ा?
तो इस पे कोई जवाब नहीं है, मेरे पास कोई जवाब नहीं है। एक्चुअली क्या है कि बहुत राज हैं, क्योंकि जहाँ तक मुझे लगता है क्लियरली पॉलिटिशियंस का हाथ है इसमें, और उनका ये इंटरेस्ट था कि भाई पूरा सच सामने ना आए,
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वो पूरा सच रोकने के लिए पता नहीं क्या-क्या उन्होंने कांड किए हैं।
हम्म।
क्योंकि अभी भी हमको क्या पता कि Mathura डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में और कितने पेपर्स हैं, और वो जो डॉक्यूमेंट है उसकी ओरिजिनल क्या है, कहाँ है।
हाँ, बिल्कुल। हम्म। इसमें एक बहुत इंटरेस्टिंग जो 1946 की अपील है, मस्जिद ईदगाह ने जो फाइल की थी, आ, उसमें जो जजेस का एक वो आया था 1946 या 1944 में आपने लिखा है, आ, 1932 की जो अपील थी फोर्थ प्रोसिक्यूशन, इसमें 2 दिसंबर 1935 को जजमेंट आई थी, जिसमें ये कच्ची कुर्सी का जिक्र है, और उसमें जो जजेस थे उन्होंने ये किया था कि शायद उनको भी आ, माना था ईदगाह को कि इनका कुछ राइट है यहाँ पे।
हम्म, हाँ, हम्म, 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 हाँ। एक्चुअली क्या है कि क्योंकि सारा एरिया हिंदूज के कंट्रोल में था, या तो छोटे टेम्पल्स थे यहाँ पे, किराएदार थे, तो वो जो सो कॉल्ड ईदगाह था उसको एक्सेस कैसे करें, वहाँ पर पहुँचे कैसे?
हाँ। जी। हम्म। अच्छा।
तो एक एक स्थान था जिसको कच्चा कुर्सी कहते हैं, तो कोर्ट्स ने कहा ये भी हिंदूज का है।
अच्छा। हम्म।
तो उसके बाद ईदगाह पार्टी ने अपील किया कि हम ईदगाह में पहुँचे कैसे, क्योंकि जो सारा सराउंडिंग एरिया आपने कहा हिंदूज का है।
हम्म। बिल्कुल।
तब कोर्ट ने कहा कि टू गिव you access, ताकि आप ईदगाह में प्रवेश कर सकें तो ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इस्तेमाल का मतलब ये नहीं कि आपका हो गया है
अच्छा। ओके। आपका हो गया। ठीक। तो मतलब by her every account 1947 को पूरी की पूरी जमीन भूमि ये हिंदुओं की थी।
by every account। बिल्कुल।
अब ये कैसे थी? आ, ये एक अपनी कहानी है जो आपने Flight of Deities में भी लिखा है और इसमें भी और हमको अयोध्या में भी देखने को मिलता है कि किस तरीके से चाहे कितना ही आक्रमण हो, कोई ना कोई रास्ता हिंदुओं ने ढूंढा है कि उस पे अपना हक ना छोड़ें।
बिल्कुल।
वहाँ पे पकड़ के बैठते हैं, चाहे छोटा सा मंदिर बनाना हो वहाँ पे पूजा करते हैं, मतलब चाहे मूर्ति ना भी हो तो भी उसको सेक्रेड रखते हैं किसी न किसी तरीके से। और ये अब देखिए आप कितना बड़ा एक अपने आप में एक वेपन है जिसकी वजह से हमको राम मंदिर भी वापस मिला, जन्म स्थान मिला, और ये इस तरीके के केस। तो ये भी एक बहुत ही सुंदर एस्पेक्ट है सनातन धर्म का। और इसके थ्रू अगर आप Mathura के जो आक्रमण हुए उनमें उनकी कहानी अगर आप बता सके कि कैसे बार बार बना भी, टूटा, बना फिर।
आ, मैं दो तीन बातें कहूँगी।
जी।
मैं काशी का उदाहरण दे रही हूँ क्योंकि आपने कहा चाहे मूर्ति हो या ना हो, तो काशी में भी बहुत आक्रमण हुए।
जी। हम्म। वैसे मेरा आखिरी सवाल उसी से जुड़ा हुआ था <laughs> तो आप Mathura का बता दीजिए।
तो मैं अभी बोल, ठीक है।
जी।
अच्छा, Mathura में आ, सबसे पहला आक्रमण महमूद गजनवी का हुआ, उन्होंने किया और आ, उनके आक्रमण का पूरा विवरण उनके इतिहासकार उतबी ने लिखा है।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो वो इंटरनेट पे भी है, जो भी उसको इंटरेस्टेड है वो उसमें जाके पढ़ सकता है। और मैं आपको बता रही थी ये Mathura पे इतने आक्रमण हुए कि जो कुछ इंस्क्रिप्शंस बचे हैं, हमारा सौभाग्य है कि वो बचे हैं और जिसकी वजह से हम कुछ ना कुछ अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या हुआ था।
हम्म। जी।
तो मैं इसलिए ये दोहरा रही हूँ क्योंकि एक छोटा सा इंस्क्रिप्शन हमको मिला है, उसको हम Mathura प्रशस्ति के नाम से जानते हैं। वो Mathura प्रशस्ति एक व्यक्ति झज्जा की है और महमूद गजनवी के आक्रमण के सौ वर्ष के बाद वो एक कृष्ण मंदिर बनाते हैं।
अच्छा।
तो जो आपने कहा ना वो टूटता है फिर दोबारा बनाते हैं, दोबारा बनाते हैं, तो ये झज्जा देखिए उस टाइम कोई पॉलिटिकल पावर नहीं थी, राजनीतिक शक्ति नहीं थी, ना धन दौलत थी, तब भी इसने बनाया। और अगर ये इंस्क्रिप्शन नहीं बचता तो हमारे को झज्जा के बारे में कभी कुछ पता ही नहीं चलता, क्योंकि हमारे पास उसके बारे में और कोई जानकारी है ही नहीं।
हम्म। और ऐसे कितने लोग होंगे?
और ऐसे कितने लोग होंगे।
हम्म।
तो झज्जा ने ये मंदिर बनाया आ, और उसके बाद ये जो मंदिर था ये इसके ऊपर बहुत आक्रमण हुए, पूरा टूटा या आधा टूटा।
हम्म।
कुतुबुद्दीन ऐबक, फिरोज तुगलक, सिकंदर लोदी के नाम हैं। और ये हमको कैसे पता चलता है? फरिश्ता जो पर्शियन इतिहासकार थे, फरिश्ता और अब्दुल्ला इत्यादि।
हम्म।
लेकिन आ, ये जो झज्जा का मंदिर था, इसकी मरम्मत की गई या कैसे हुआ, लेकिन जब अकबर का शासन था तब एक पोर्चुगीज़ वो अकबर के दरबार आए, वहाँ पे रहे कुछ समय के लिए और वो Mathura आए और उन्होंने कहा कि Mathura में अब कोई मंदिर नहीं है, कोई मंदिर खड़ा नहीं है, और छोटे छोटे हैं जहाँ पे जो मंदिर टूटे थे उनकी कोई मूर्ति या कुछ हिंदूज आके उनकी पूजा करते हैं, केवल एक मंदिर खड़ा है पूरे Mathura में, वो विवरण करते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
उसके बाद जहांगीर के शासनकाल में बीर सिंह बुंदेला ने विशाल मंदिर बनाया। वो मंदिर इतना विशाल था, कोसों दूर उसको दिखा देख सकते थे।
उसका डिस्क्रिप्शन पूरा दिया गया है, किस तरीके का था, कैसे बना था।
हाँ हाँ, बर्नियर बर्नियर वहाँ पे गए थे Mathura, उन्होंने दिखाया, टेवर्नियर गए थे।
हम्म।
ये फ्रांसीसी ट्रैवलर्स थे India में, उन्होंने, और उनकी भी किताबें इंटरनेट पे अवेलेबल हैं।
मैं ये इसलिए भी पूछ रहा था कि आज मान लो हमको बनाना हो तो क्या उस तरीके का हम बना सकते हैं अगर ऐसा विवरण है तो?
विवरण तो, लेकिन आर्किटेक्चरली पॉइंट ऑफ व्यू से मैं इस आ, सवाल का उत्तर नहीं दे सकती, लेकिन उनका टेवर्नियर का तो बहुत ज़बरदस्त डिस्क्रिप्शन है।
अच्छा, ठीक।
तो उसके बाद ये मंदिर जो बीर सिंह बुंदेला ने बनाए, ये अकबर ने, औरंगज़ेब ने इसको तोड़वाया।
हम्म।
और औरंगज़ेब के जो हिस्टोरियन थे साकी मुस्तैद खान, उन्होंने बताया कैसे ये टूटा और जो हिंदू राजा थे वो दंग रह गए जब वो देख देखने लगे कि ये मंदिर गिर रहा है।
हम्म।
और एक इटालियन थे मनुची, वो भी वहाँ पे थे, उन्होंने भी लिखा है। उसके बाद एक और आक्रमण हुआ 1757 में अहमद शाह अब्दाली का।
हम्म।
वो महमूद गजनवी के आक्रमण जैसा ही था, शायद उसे ज़्यादा टेरेबल
और रेजिस्टेंस बहुत पुट अप किया था उस समय।
और इतनी रेजिस्टेंस की, और मतलब कि, और अहमद शाह अब्दाली ने अपने सैनिकों को कहा था कि हर सिर जो लाओगे काफिरों का पाँच रुपये पर हेड
पाँच रुपए उस समय।
उस समय। और उनके कैंप का एक व्यक्ति था, उसने वो पूरा उनका लिखा है पर्शियन में, 1901 में वो अंग्रेज़ी में ट्रांसलेट हो चुका।
हम्म।
तो मैं ये इसलिए कह रही हूँ कि आप या कोई ये ना सोचे कि भाई हम अब सबूत ढूंढ रहे हैं, ये सबूत, हाँ, हिंदुत्व हिस्टोरियंस ने इसमें कोई
हम्म। हिंदुत्व हिस्टोरियंस, ये सौ साल से भी ज़्यादा हो चुका उसको, हिंदुत्व कॉइन भी नहीं हुआ था जब।
हिंदू हिंदुत्व का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है इसमें।
हाँ।
विलियम अरविन ने 1901 में ये ट्रांसलेट किया था।
जी।
एक्सकवेशंस अलेक्जेंडर कनिंगहैम के टाइम, अंग्रेज़ों के टाइम हुई थे, और ये जो फ्रेंच ट्रैवलर्स थे इनकी अकाउंट्स भी ब्रिटिश पीरियड में ट्रांसलेट हो चुकी थी।
हम्म।
तो Hindutva historians have nothing to do with the evidence. ये सारा सबूत पहले से ही अवेलेबल था, लेकिन क्या है कि हमने शायद इकट्ठा नहीं किया होगा, कोई ज़रूरी ज़रूरी नहीं समझा होगा या हालात अलग थे, ये नहीं मैं कह सकती।
हम्म। बिल्कुल। अब वो इकट्ठा क्यों करेंगे जिनके नैरेटिव के खिलाफ जा रहा है, ये भी तो है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये जो इसकी कहानी है पूरी, ये मतलब और जगह भी हमको देखने को मिलती है। जैसे आपने कहा कि आप बता ही रहे थे काशी का, तो वहाँ पे क्या स्थिति है? मैं मैं ये पूछना चाह रहा था, क्या जो हमको जिस तरीके से आपने Flight of Deities का बताया है कि मूर्ति को किस तरीके से बचाते थे आ, कि टूट भी जाए मंदिर तो वो मूर्ति की आ, कहीं दबा दी जाए, कहीं रहे, तो उस तरीके का रेजिस्टेंस हमको काशी में कैसे देखने को मिलता है? और जो आज जो मंदिर है जिसको अभी आ, फिर से मतलब नया रिनोवेशन हो रहा है, बहुत बड़ा आ, एक बन जाएगा। पहले तो हमको अगर हम गूगल अर्थ में देखते थे तो सिर्फ मस्जिद दिखती थी ऊपर से, अब काशी विश्वनाथ धाम इतना बड़ा हो जाएगा पूरा गंगा तक, तो उस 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 टेंपल में और जो पहले था, जो असली काशी विश्वनाथ था, वो उसमें कितना अंतर है, उसकी थोड़ी सी हिस्ट्री।
वन थिंग बिफोर हाँ, लेकिन इससे पहले मैं एक बात ज़रूर कहना चाहूँगी।
जी।
जैसे आपने कहा कि हिंदूज उनका मंदिर टूट जाता था, फिर वो मूर्ति से भगा देते, के साथ भाग जाते थे,
हम्म।
छोटा मंदिर बना देते थे, नाम वो ही रखते थे, लेकिन जो मंदिर का असली स्थान था हिंदूज कभी नहीं जीत पाए वापस।
हम्म। हम्म।
पहली बार वो स्थान जीता है उन्होंने अयोध्या में।
आ, और मैं ये भी इस इससे ये भी सवाल है कि क्या पूरी दुनिया में ये पहला एग्जाम्पल है जहाँ पे किसी भी और दूसरे पंथ ने अपने मस्जिद को हटा के अपनी अपना स्थान लिया हो वापस?
हाँ, क्रिश्चियंस ने स्पेन में जैसे अपने कैथीड्रल्स को वापस बना दिया, जो उनकी चर्चेस थी जब आ, मुस्लिम आक्रमण हुए तो उनको मॉस्क बना दिया था।
जी। हम्म हम्म।
अब जब स्पेन को शक्ति वापस मिली, पॉलिटिकल पावर वापस मिली, उन्होंने अपने आ, तो वो उन्होंने चर्चेस बना दी।
वो तो क्रूसेड्स का टाइम होगा। जी।
अब देख अब देखिए टर्की ने अभी इसी साल या लास्ट ईयर, हाँ, तो उन्होंने उल्टा हो गया।
मतलब रिसेंट मेमोरी में अगर मैं देख हम्म। हैगिया सोफिया। जी। वो तो उल्टा हो गया। <laughs> उन्होंने वो मो, मॉस्क बना दी।
हाँ, तो ये नहीं है कि भाई आ, लोग अपने पास से उनका कोई नाता नहीं है, लेकिन
हाँ। जी। लेकिन मैं ऐसे पूछ रहा हूँ कि क्या मॉस्क को रिकन्वर्ट करना ऐसा हुआ नहीं होगा कहीं पे?
नहीं, लेकिन लेकिन हाँ, लेकिन हमने जो कंसिस्टेंसी दिखाई।
हम्म।
अब काशी का आपने पूछा, तो काशी का तो कुतुबुद्दीन ऐबक तो सारा है, तो एक समय आ, आ, काशी विश्वनाथ का टेंपल टूटा और
हम्म।
उस रजिया ने उस पर रजिया मॉस्क बनाया।
हम्म।
कुतुबुद्दीन ऐबक ने मंदिर तोड़ा तोड़ा और रजिया के चार साल के शासन था। उस चार साल में उसके सारे मंत्री वगैरह उससे बगावत कर रहे थे, लेकिन चार साल के उथल पुथल में भी उसको इतना टाइम मिला कि मैं वहाँ पे मॉस्क बना दूँ, रजिया मॉस्क है।
हम्म। हम्म।
और मच लेटर नाइनटीन सेंचुरी में राजा पटनीमल, जिन्होंने, जिनका अभी हम जिक्र कर रहे थे Mathura, हाँ, तो उन्होंने नाइनटीन सेंचुरी में एक छोटा सा मंदिर विश्वनाथ का वहाँ पे बनाया।
कटरा केशव देव लिया था। हम्म। हम्म।
और उसकी विशेषता ये थी कि बाहर से उसको बता नहीं सकते थे आपकी मंदिर है, क्योंकि हिंदूज में इतना डर हो गया था कि अगर कोई भी इमारत बाहर से मंदिर दिखेगी तो उस पर आक्रमण होगा।
हम्म। हम्म।
तो बाहर से वो बिल्कुल प्लेन वॉल्स जैसे मॉस्क ही हो।
हम्म।
So this was the thing. Now एक टाइम था जब नारायण भट्ट, नारायण भट्ट हिंदू समाज के एक बहुत बड़े इंटेलेक्चुअल थे, तो उन्होंने एक पुस्तक लिखी त्रिस्थली सेतु, और वो भक्तों को बोलते हैं कि अगर आप यहाँ पर आए और शिवलिंग नहीं मिले तब आपका धर्म है कि आप इस स्थान का धर्म जारी रखें और आप ऐसे कूसा घास को वहाँ पे खड़ा करिए और पूजा करिए और परिक्रमा कीजिए जैसे कि लिंग हो वहाँ पे।
हम्म। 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 हम्म।
तो इस हद तक ये स्थिति पहुंच गई थी। फिर आ, काशी विश्वनाथ बना और फिर आक्रमण हुआ, औरंगजेब ने उसको भी तोड़ा।
हम्म।
लेकिन जो हमारे पास जानकारी है तो जो पुजारी थे वो लिंग को लेके चले गए और अपनी कुटिया में ले गए।
हम्म।
और कहते हैं कि औरंगजेब के जो सैनिक थे वहाँ पर, उनको कुछ रिश्वत वगैरह दे के लोग आके चुपचाप वहाँ पे अपना पूजा करके चले जाते थे।
हम्म।
जब अहिल्याबाई होलकर ने विश्वनाथ मंदिर बनाया तो मुसल मुस्लिम पीरियड में ये विशेषता थी कि जो ग्रैंड स्पेस है ना, जो चौड़ी सड़क है, वहाँ पर आप मस्जिद बनाएंगे और हिंदूज को गलियों में, साइड में, मेन रोड पे कभी नहीं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अहिल्याबाई ने भी, आप देखेंगे कि मस्जिद ऑक्यूपाइज द मेन स्पेस और जो टेम्पल है वो गली गलियों में है।
हम्म।
तो जब अहिल्या बाई ने वो मंदिर बनाया,
लेकिन है बिल्कुल साथ में।
नेचुरली मैंने कहा ना as close as possible, ठीक है, और उस टाइम तक तो मुगल शासन भी कमज़ोर हो गया था ना, था ही नहीं ऑलमोस्ट, तो हालात बदल गए थे।
as close as possible जी। हम्म। बिल्कुल।
लेकिन अहिल्याबाई ने कहा, अहिल्याबाई का जो मंदिर है वो केवल एक मंदिर है जहाँ पे जो जिस लिंग की पूजा या मूर्ति की पूजा होती है वो केंद्र में नहीं है,
हम्म ऐसे है टेढ़ा।
क्योंकि वो पुजारी की कुटिया की का स्थान था जहाँ पे उन्होंने,
तो उन्होंने शिवलिंग उठाया नहीं जहाँ पे था वहीं पे मंदिर बना दिया।
हाँ, उन्होंने कहा इस बार हम इसको नहीं हटाएंगे, ये लोगों का कहना है।
हम्म।
तो यह है हमारी समाज की दुख भरी कहानी।
तो वहाँ पे मतलब आपको आपका मन है कि उस पे भी कुछ काम करें?
देखिए, मैं काशी और Mathura की बात नहीं कर रही या अयोध्या की, कोई भी स्थान ले लीजिए, उसके ऊपर आपको बहुत सारा सबूत मिलेगा।
आप विदिशा गए हैं? वहाँ पे एक विजय मंदिर है।
हाँ। हाँ।
देखा आपने?
हाँ।
कितना सुंदर होगा उस समय देखिए आप।
हाँ। बिल्कुल।
अभी भी उसके स्तंभ इतने बड़े बड़े बहुत सुंदर है।
सो ये आ, हर जगह,
और कोने में जैसे वो छोटी सी ईदगाह बनी हुई है।
हाँ, आ, जो भी मंदिर टूटा है और उस स्थान पर कब्जा किया है, आपको अनेक सबूत मिल जाएंगे, सबूतों की कमी नहीं।
हम्म। हम्म।
यह है कि समाज को तय करना है कि उनका क्या रास्ता आगे का है, ये आप और मैं नहीं तय कर सकते। आ, और हर चीज़ का समय भी होता है,
हम्म ये भी है।
तो इसलिए आ, हमको समय का इंतज़ार करना चाहिए।
आ, इसमें मैं आ, एक अलबरूनी की जो पुस्तक है इंडिया के ऊपर वो मैं पढ़ रहा था उसमें आ, लिखा हुआ है कि उन्होंने कृष्ण को बताया है कि वो जट फैमिली में पैदा हुए थे अगर आपने नोटिस किया हो तो।
अच्छा, नहीं।
अच्छा नहीं किया।
नहीं,
तो उन्होंने ये मेंशन किया हुआ है इंग्लिश ट्रांसलेशन कि वो एक आ, मतलब खेती बाड़ी वाले जट फैमिली।
क्या? हाँ, खेती बाड़ी वाले।
हाँ नहीं उसमें जट फैमिली भी लिखा है मेरे पास स्क्रीनशॉट भी है।
अच्छा, हाँ,
आ, तो वो मेरे को क्यूरियस लगा क्योंकि कहीं पे भी हमको ये देखने को मिलता नहीं है।
नहीं, नहीं, कभी नहीं।
जी।
और अलबरूनी ने जो लिखा बहुत सोच समझ के लिखा, बहुत इन्वेस्टिगेशन करने के लिए लिखा। He never wrote anything wrong. So I am surprised to hear this.
hmm.
He does say that Nand Gopal was born in Mathura and it is sacred to the Hindus.
अच्छा। ये देखिए।
क्योंकि जाट के आप पढ़ के
सबसे पहले हाँ मैं पढ़ के बता देता हूँ। ये स्क्रीनशॉट है जहाँ से लाइन शुरू नहीं होती है, तो बीच में से a child in the city of Mathura to Vasudev by the sister of Kams at what at that time and ruler of the town. So Kans उस समय रूलर था। They were a Jat family, cattle owners, low Shudra people.
Jat is wrong, but they were cattle owners.
Okay,
जैसे हमने कहा ग्वालों के,
ग्वालों के। Kans Kans had learned by a voice which, वो आगे की स्टोरी है, लेकिन इन्होंने ये, अच्छा,
हाँ ये गलत है, because he was always associated with the Abhiras, cow herds, ग्वालों के वो देखता थे।
hmm, अच्छा, तो अभिराज जो काउ हर्ड हैं वो, और उससे फिर यादव जो कम्युनिटी है वो एसोसिएट करती है।
हाँ,
जी मैम, इतना समय दिया आपने, बहुत बहुत धन्यवाद। और बहुत फैंटेस्टिक बुक लिखी है, मैं सबको रिकमेंड करूँगा, क्योंकि जैसा मैंने कहा कि ये सिर्फ श्री कृष्ण और Mathura की कहानी नहीं है, ये एक तरीके से आपको सनातन धर्म की जो जर्नी है उसको भी आपको देखने को मिलेगा, उसकी झलक। तो बहुत बहुत धन्यवाद मैम, आपने ये लिखा, और बहुत बहुत धन्यवाद आपने इतना समय दिया हमको।
Thank you for inviting me, thank you so much,
<laughs> बिल्कुल, और आशा करता हूँ कि अभी और भी टॉपिक्स हैं वो भी हम कवर कर पाएँ, जल्दी आपको दोबारा बुलाएँ।
thank you, thank you, thank you.
बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.